Hello everyone, स्वागत है दोस्तों सभी का engineers adda 247 में। My self अभिनय सिंह और शाम के 6 बज चुके गए, सभी को राधे राधे। आ जाइए गाइस फटाफट से, यहाँ पे बहुत ही प्यारा सेशन है, जबरदस्त सेशन है। शाम के 5 बज चुके हैं और आज हमारा डे नंबर 5 है। तो गाइस 2-3 दिन से हम लोगों की मुलाकात नहीं हो रही थी ना, तो अब लेकिन सिलसिले जो है मुलाकातों के चलते रहेंगे because Holi जा चुकी है। राम राम संदीप, क्या हाल चाल है? हेलो रमन, क्या हाल चाल है गाइस? <clears throat> चलो जल्दी से आ जाओ यार, है ना, टाइम में बिल्कुल खोटी नहीं करने का, और सीधा जो यहाँ पे मैं सेशन को स्टार्ट करने जा रहा हूँ। तो चलिए भाई सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन ये रहा तुम लोगों की आंखों के सामने, स्टार्ट हो जाओ। यहाँ पे क्या होगा आंसर बताओ। तो देखो पहला <coughs> क्वेश्चन ही गाइस यहाँ पे गर्दा उड़ाने वाला है। तो यहाँ पे पूछा गया कि a very high head hydro electric plant use, है ना। देखो यहाँ पे ऐसे, यहाँ पे हमारे पास में जितने भी हाइड्रो पावर प्लांट होते हैं, जितने भी हाइड्रो पावर प्लांट है ना, तो यहाँ पे हेड यूज किया जाता है ना पानी के लिए। यहाँ पे जो हमारे पास में पानी आता है आपके पास में ना, तो इसके लिए अपन क्या यूज करते हैं, जो हेड है हेड को यूज करते हैं यहाँ पे, है ना, जो हमारे पास में स्लिप भी होता है उसमें। तो यहाँ पे अगर हम बात करें इसमें स्पेशली किसके लिए, हाई हेड के लिए, तो इसमें क्या यूज किया जाता है, जो पेल्टन टर्बाइन होता है, पेल्टन टर्बाइन या पेल्टन व्हील को यूज किया जाता है, ठीक है। चलो अगला question, which of the following is not a bus bar arrangement. कौन सा यहाँ पे आपका जो बस बार अरेंजमेंट नहीं है, रिंगमैन, डुप्लीकेट और डबल बस बार और सिंगल बस बार, बताइए यहाँ पे कौन सा होगा राइट ऑप्शन, ठीक है, जल्दी से बताएंगे। साउंड लो है, बस अभी 1 मिनट दो, है ना, बस अभी हो गया, साउंड हाई हो गया, सुनाई नहीं दे रहा, बस अभी 1 मिनट दो, है ना, 1 मिनट दो, बस अभी साउंड आपका हाई हो जाएगा, जस्ट 1 मिनट, है ना, गिव मी 1 मिनट। चलिए बताएंगे फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन। देखो यहाँ पे बोला है कि which of the following not a bus bar arrangement, है ना। आज क्या यहाँ पे बात करेंगे, बस बार अरेंजमेंट की बात करेंगे। अब देखो जो बस बार अरेंजमेंट है, तो यहाँ पे जैसे हमारे पास में सब स्टेशन होता है ना, तो हमारे पास में क्या होता है, सब स्टेशन जो है हमारे पास, है ना। अब सब स्टेशन में क्या होता है कि जैसे हम कोई फीडर लेके आते हैं ना, जैसे सपोज एक फीडर लेके आए, तो इसी तरीके के हमारे पास में RY भी 3 यहाँ पे क्या होते हैं, सिस्टम होते हैं। अब यहाँ पे जो सब स्टेशन है इससे अपन क्या निकालेंगे, डिफरेंट डिफरेंट अपन जो है यूटिलिटी के लिए फीडर निकालते हैं ना। तो जब ये जो इनकमिंग फीडर है हमारे पास में, ये जो आपका इनकमिंग फीडर है, इनकमिंग फीडर है ना, तो इनकमिंग फीडर के थ्रू अपन यहाँ पे क्या बनाते हैं, इसके पैरेलल एक बस बार बनाते हैं। क्या बनाते हैं, इसके पैरेलल बस बार बनाते हैं, ठीक है। साउंड बढ़ा देंगे। तो इसमें क्या बनाते हैं अपन, पैरेलल बस बार बनाते हैं ना। क्या बनाते हैं बेटा, पैरेलल बस बार बनाते हैं। अब जैसे मान लीजिए मेन बस बार अगर खराब हो गया, तो यहाँ पे जो पावर, हमारी पावर कैसे ट्रांसमिट होगी, नहीं, अगर मान लीजिए ये वाला बस बार खराब हो गया, then how can I transmit the power. तो यहाँ पे कि किसी भी कंडीशन में मान लीजिए हमारे पास में जो मेन बस है कहाँ पर अंडर the maintenance condition में, तो यहाँ पे इन सारी प्रॉब्लम को अवॉइड करने के लिए अपन क्या बनाते हैं, एक डुप्लीकेट बस बार हो सकता है, डबल बस बार भी हो सकता है, सिंगल बस बार भी हो सकता है। जबकि रिंगमैन बस बार नहीं होता, ये हमारे पास में क्या होता है, ये आपका डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है। क्या होता है हमारे पास में, ये होता है रिंगमैन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। चलिए क्लियर है गाइस, क्लियर है सभी को? हाँ मास्टर बिल्कुल क्लियर, एकदम चकाचक है ना। चलिए वॉशिंग पाउडर निरमा, अगला क्वेश्चन बताएं क्या होगा राइट ऑप्शन। अब वॉइस ठीक है ना, अब तो वॉइस में कोई दिक्कत नहीं होगा, एक बार बताएंगे, अब तो वॉइस में कोई दिक्कत नहीं होगी ना, अभी वॉइस एकदम बढ़िया है चकाचक, वॉइस में कोई दिक्कत? हाँ मास्टर साहब कोई दिक्कत नहीं, चलो बढ़िया। At resonance inductive reactance is equal to, inductive reactance किसके इक्वल होगा बताओ जल्दी से। चलिए कौन बताएगा? सर मैं बताऊं? अरे तो बताओ ना, किसने रोका है, जल्दी से बताएंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे रमन, हर्षुल, संदीप सभी लोग बढ़िया ना, गर्दा उड़ाते जा रहे हैं। बताइए फटाफट से क्या होगा right option. At resonance inductive reactance is equal to, inductive reactance यहाँ पे किसके इक्वल होगा? <clears throat> चलिए बहुत बढ़िया Prince, all good evening, good evening Shubhankar. देखो अब यहाँ पे बात करें किसके बारे में, रेजोनेंस के बारे में, है ना। अच्छा देखो जैसे रेजोनेंस की कंडीशन से आप समझते क्या हो ना, रेजोनेंस की जो कंडीशन है ना, रेजोनेंस की कंडीशन से आप समझते क्या हो। तो यहाँ पे देखो, अब देखो रेजोनेंस की कंडीशन, तो जैसे यहाँ पे कोई भी सर्किट है ना, यहाँ पे जैसे कोई भी सर्किट है हमारे पास में, मे बी पैरेलल सर्किट और मे बी सीरीज सर्किट है ना। तो ये हमारे पे क्या हो गया, वोल्टेज हो गया गाइस हमारे पास में, और ये हमारे पास में क्या आ गया, करंट आ गया है ना। तो यहाँ पे बेसिकली हमारे पास में रेजोनेंस की कंडीशन वो बताती है कि यहाँ पे the condition at which, यानी कि the frequency at which voltage and current are in the same phase, है ना। यानी कि यहाँ पे जो हमारे पास में एंटायर रेंज ऑफ फ्रिक्वेंसी है, तो फ्रिक्वेंसी की वो रेंज जहां पे हमारे पास में वोल्टेज और करंट कहाँ पे होंगे, सेम फेज में होंगे। कहाँ पे होंगे बेटा, सेम फेज। सेम फेज का मतलब है कि यहाँ पे पावर फैक्टर एंगल कितना हो जाएगा, पावर फैक्टर एंगल हो गया हमारे पास में 0 डिग्री, और you can say power factor कितना हो गया, 1 हो गया। अब पावर फैक्टर 1 कब हो सकता है, 0 कब हो सकता है हमारे पास में एंगल, जब हमारे पास में सर्किट कैसा हो आपका, रेजिस्टेंस ओनली। जब सर्किट कैसा हो मेरे पास में, ओनली रेजिस्टेंस हो हमारे पास में, है ना। तो यहाँ पे हमारे पास में रेजोनेंस पे इंडक्टिव रिएक्टेंस या फिर कैपेसिटिव रिएक्टेंस कैसा होगा, एक दूसरे के इक्वल होना चाहिए। सो that यहाँ पे जो नेट रिएक्टेंस है, नेट रिएक्टेंस कितना हो जाएगा हमारे पास में, 0। तो इंपीडेंस किसके इक्वल आ जाएगा, रेजिस्टेंस के इक्वल आ गया। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारे पास में, इंडक्टिव रिएक्टेंस किसके इक्वल होगा हमारे पास में, जो कैपेसिटिव रिएक्टेंस है इसके इक्वल होगा, XL equal to XC होगा। तो यहाँ पे सर्किट हमारे पास में कैसा होगा, सर्किट आपके पास में रेजोनेंट होगा, ठीक है ना। यार हर्षल पूछा क्या है यहाँ पे, तुम ये गलती करी यार। अच्छा कैपेसिटिव रिएक्टेंस आगे लिखा है ये ससुरा, चलो है ना, रिएक्टेंस आगे लिखता है ना, मुझे लगा यहीं पे लिख दिया, ऑप्शन डी में कुछ और ही लिख रखा है। तो ऑप्शन क्या आ जाएगा, ऑप्शन डी आ जाएगा।
The starting winding of single phase induction motor, बताओ है ना, तुम लोगों को कसम है ना बाबू सोना की अपने, क्या ये क्वेश्चन मैंने वाईटी में नहीं कराया है? कि ये क्वेश्चन कितने बार तुमको वाईटी में नहीं कराया ना। जो पुराने स्टूडेंट्स होंगे, जो यहाँ पे रोज मेरी क्लास लेते होंगे, है ना, जो रोज क्लास मेरी लेते होंगे, वो जानते होंगे कि यहाँ पे ये क्वेश्चन मैंने कितने बार नहीं तुमको यहाँ पे वाईटी में कराया। सीधा सीधा क्वेश्चन आप देख सकते हैं डीएमआर, मतलब I am not saying कि मेरा सेशन को कॉपी कर लिया डीएमआरसी ने, है ना, लेकिन आप देख सकते हैं कि सीधे सीधे कितने सारे जो क्वेश्चन है वो आपके यहाँ पे सीधे सीधे वाईटी में देखने को मिलते हैं, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पे बात करें सिंगल फेज इंडक्शन मोटर, तो सिंगल फेज इंडक्शन मोटर कैसा होता है? It is not a self start induction motor. कैसा होता है? Not a self start, है ना। So it is not self start, not self start. अब इसको सेल्फ स्टार्ट बनाना है क्योंकि मोटर को चलाना है, तो सेल्फ स्टार्ट बनाने के लिए हम क्या करते हैं, जो हमारा स्टेटर होता है, स्टेटर पे दो वाइंडिंग होती है। हमारा जो स्टेटर है, स्टेटर पे क्या लगाते हैं, स्टेटर पे हम यहाँ पे दो वाइंडिंग्स को लगा देते हैं, ठीक है, दो वाइंडिंग को लगा देते हैं। तो एक वाइंडिंग हमारी कौन सी कहलाती है, मेन वाइंडिंग, और दूसरी हमारे पास में कौन सी कहलाती है, ऑक्सिलरी वाइंडिंग। तो ये हमारे पास में कौन सी होती है गाइस, मेन वाइंडिंग, और इससे 90 डिग्री पे अपन क्या लगाते हैं, इससे 90 डिग्री पे अपन इसके साथ में किसको कनेक्ट करेंगे, ऑक्सिलरी वाइंडिंग, मतलब स्टार्टिंग वाइंडिंग। और यहाँ पे क्या कनेक्ट कर देते हैं अपन, स्विच कनेक्ट कर देते हैं। चाहे आप कोई सी भी मोटर ले लीजिए ना, चाहे आप यहाँ पे कोई सी भी मोटर ले लीजिए, capacitor start, capacitor run motor या फिर परमानेंट कैपेसिटर मोटर, हमेशा main winding and auxiliary winding, ये दोनों ही वाइंडिंग हमारे पास कहाँ पर होती है, ये आपकी स्टेटर पे प्लेस की जाती है। और जो हमारे पास में रोटर, ये कौन सा होता है हमारे पास में, it is a cage rotor. कौन सा रोटर होता है हमारे पास में, it is a cage rotor. तो यहाँ पे जो स्टेटर, हमारा स्टेटर कितनी वाइंडिंग को कैरी करता है, दो वाइंडिंग को कैरी करता है, main winding as well as starting winding, ठीक है। जैसे मोटर कहाँ पे पहुंचता है, 90% पे पहुंचता है। मोटर कहाँ पे पहुंचता है, sorry 80% of synchronous speed, 80% of synchronous speed पे जैसे ही पहुंचेगा वैसे अपन क्या करेंगे यहाँ पे with the help of switch यहाँ पे जो ऑक्सिलरी वाइंडिंग इसको कट कर देंगे और फाइनल स्टेडी स्टेट में मोटर किस पे रन करेगा, हमारा मेन वाइंडिंग पे रन करेगा, यानी कि जो हमारी सिंगल वाइंडिंग है इस पे रन करेगा। That's why called single phase induction motor. तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, stator is the right option. चलो अगला प्रश्न बताएंगे। तो संदीप नॉन टेक पे फिर ज़्यादा वो करो ना सर, ALP के क्लास का टाइमिंग क्या है नॉन टेक का यार कंफर्म नहीं, एक बार प्लीज़ है ना आप चैनल पे जाके देख लीजिएगा। सर इलेक्ट्रिकल की कट ऑफ बता दीजिए NCL की, चलो देखते हैं उसके ऊपर बात करेंगे हैं। चलो फिलहाल यहाँ पे बताएंगे फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन। अभी उसका सारी चीज़ें देखना पड़ेगा ना NCL का, ऐसे हवा हवा में कट ऑफ नहीं बता सकते ना। चलो <clears throat> अगले क्वेश्चन का ऑप्शन बताएंगे। If residual magnetism is present in the DC generator then induce EMF at zero speed will be. अगर हमारे पास में रेसिडुअल मैग्नेटिज्म है और स्पीड अगर जीरो है तो इंड्यूस्ड EMF कितना होगा, बताओ फटाफट से कितना होगा गाइस, जल्दी से बता दीजिए। बहुत प्यारा क्वेश्चन है और ऐसे तमाम क्वेश्चंस तुम्हें एग्जाम में देखने को मिलेंगे। चलो बताएंगे फटाफट से। तो तिवारी जी ने ऑप्शन बताया है कि ऑप्शन सर यहाँ पे सी होगा और सी ऑप्शन में मुझे क्या दिखाई दे रहा है, जीरो। देखो यहाँ पे आपको पता है कि जब हम बात करें जनरेटर की या फिर मोटर की, है ना, तो जैसे जनरेटर है हमारे पास में ना, जनरेटर में क्या करना है तुम्हें यहाँ पे वोल्टेज बिल्डअप करना है। जनरेटर में क्या करना है तुम्हें यहाँ पे वोल्टेज बिल्डअप करना है। अब वोल्टेज तुम्हारा जो बिल्डअप है वो हवा हवाई में नहीं होता है कभी भी, है ना। वोल्टेज जो बिल्डअप है कभी भी तुम्हारा बेटा हवा हवाई में नहीं होता है। तो वोल्टेज बिल्डअप के लिए क्या होनी चाहिए, कुछ एक यहाँ पे कंडीशन होनी चाहिए जो कि मैं तुमको बताता हूँ, है ना। वोल्टेज बिल्डअप, चलिए तो वोल्टेज बिल्डअप के लिए यहाँ पे क्या क्या कंडीशन होनी चाहिए। सबसे पहले हमारे पास में क्या होना चाहिए, रेसिडुअल मैग्नेटिज्म होना चाहिए। क्या होना चाहिए हमारे पास में, रेसिडुअल मैग्नेटिज्म होना चाहिए, so that initial MMF can be add, otherwise it will be zero. तो बोला कि रेसिडुअल मैग्नेटिज्म तो है, लेकिन आपको पता है कि हमारे पास में जो स्पीड है, स्पीड कैसा होना चाहिए, it should be greater than the critical speed, है ना। हमारे पास में जो स्पीड है, स्पीड कैसा होना चाहिए ईएमएफ के लिए, आपका स्पीड कहाँ से होना चाहिए, it should be greater than the critical speed. अब आप कहोगे सर ये जो क्रिटिकल स्पीड है ये क्या है? गाइस क्रिटिकल स्पीड हमारी वो मिनिमम स्पीड होती है below which generator does not build up any voltage. Again I am saying critical speed आपकी वो स्पीड होती है जिस स्पीड के नीचे जनरेटर कोई भी वोल्टेज बिल्डअप नहीं कर सकता है। तो वोल्टेज अगर तुमको बिल्डअप कराना है, वोल्टेज अगर तुमको बिल्डअप कराना है, ये वाला वोल्टेज अगर तुमको इंड्यूस्ड ईएमएफ चाहिए, अगर ये वाला इंड्यूस्ड ईएमएफ तुमको चाहिए तो तुम्हारी स्पीड जो है कहाँ पे होनी चाहिए, स्पीड आपकी it should be greater than to the critical speed. Critical speed से जनरेटर आपकी ज़्यादा होना ही होना चाहिए, ठीक है। तो राइट ऑप्शन कितना हो जाएगा, it will be 0। चलिए अगला प्रश्न बताएंगे, what are oil switches used for, बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन। कैटेगरी कौन सी है आपकी? वैसे चांसेस तो पूरे पूरे बन रहे हैं ना, चांसेस तो बन रहे हैं इसमें, हाईली चांसेस बन रहे हैं इतने नंबर पे। चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे फटाफट से, क्या होगा right option. What are oil switches used for, यहाँ पे जो ऑयल स्विच है किसके लिए यूज होते हैं, high voltage, high voltage, low current, low current है ना, और हमको कुछ नहीं पता। चलो बताएंगे फटाफट से गाइस किसके लिए यहाँ पे ऑप्शन जो है हमारा ये यूज होगा ये वाला, जल्दी से बताएंगे दोस्तों फटाफट से, गर्दा उड़ा दीजिए, बिट फास्ट बिट फास्ट गाइस, जल्दी से बता दीजिए, जल्दी से बताएंगे फटाफट से। <clears throat> देखिए तो यहाँ पे शुभंकर ने ऑप्शन बताया है ए। देखो यहाँ पे हमारे पास में क्या होते हैं सर, रिले और सर्किट ब्रेकर नाम सुना है? बिल्कुल सुना है, काहे नहीं सुने होंगे। तो हमारे पास में गाइस डिफरेंट डिफरेंट क्या होते हैं, रिले और सर्किट ब्रेकर होते हैं। तो रिले प्लस सर्किट ब्रेकर का कॉम्बिनेशन यहाँ पे यूज किया जाता है। अब इसमें एक सर्किट ब्रेकर आता है जिसका नाम होता है क्या, ऑयल सर्किट ब्रेकर। क्या नाम होता है उसका, मासब सुना तो हमने भी, जिसका नाम होता है ऑयल सर्किट ब्रेकर, ठीक है। तो ये जो ऑयल सर्किट ब्रेकर है यहाँ पे, अभी ये ऑयल सर्किट ब्रेकर में अपन क्या यूज करते हैं, ऑयल यूज करते हैं। किसके लिए, आर्क को मिटाने के लिए, इसकी हस्ती को मिटाने के लिए, आर्क को यहाँ पे ना फेंकने के लिए क्या यूज करते हैं, यहाँ पे ऑयल यूज करते हैं। अब यहाँ पे जो ऑयल्स हैं तो इसी में अपन क्या यूज करते हैं, ऑयल के जो पार्ट्स होते हैं स्विचेस, है ना, जैसे अपन क्या बोलते हैं ऑयल स्विचेस। तो इसके जो इंटरनल पार्ट होते हैं जैसे अपन स्विचेस बोलते हैं, जैसे अपन क्या बोलते हैं गाइस, स्विचेस। Now ये कहाँ पे होते हैं हमारे पास में, बेसिकली जो हमारे पास में ऑयल है, ऑयल के अंदर इनको डुबो दिया जाता है। क्या, ऑयल के अंदर इनको डुबो दिया जाता है, सो that यहाँ पे ये बाकी चीज़ों का जो लेवल है ऑयल का उसको ये क्या कर सके, मेंटेन कर सके। इन्हीं को ही क्या बोलते हैं, ऑयल स्विचेस बोलते हैं। और ऑयल स्विचेस कहाँ पे यूज होते हैं हमारे पास में, जाहिर सी बात है ना, सर्किट ब्रेकर तो हाई वोल्टेज और हाई करंट के लिए यूज होगा हमारे पास में। तो राइट ऑप्शन क्या आ जाएगा हमारे पास में, option is the right option. चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है, DC motor speed control varying the armature resistance, यानी कि आर्मेचर से यहाँ पे स्पीड को कंट्रोल कर रहा है ना, थर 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 आर्मेचर को स्पीड कंट्रोल कर रहा है। बताओ यहाँ पे क्या होगा, constant power, variable torque, power dot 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 है सर दिमाग का दही कर लिया, क्या होगा, है ना। जिंदगी में अच्छी खासी मतलब चल रहा था यहाँ पे ना, कहाँ SSC JE की तैयारी में आ गया ना। अच्छा <clears throat> तो इसके बाद जब तुमको ये मिलेगा है ना, कुछ ऊपर से कुछ नीचे से, फिर उसके बाद है ना तुम्हारे बल्ले बल्ले होंगे। तो चलो बता दो फटाफट से ऑप्शन क्या होगा राइट ऑप्शन। <clears throat> चलो ऐसे ही हंसते मुस्कुराते हुए बता दो फटाफट से क्या राइट ऑप्शन होगा। गलत बात है, गलत बात है ना, दिल नहीं तोड़ो मेरा यार, सही सही आंसर बताओ है ना, मैं कट्टी कट्टी हो जाऊंगा यार तुमसे ना, मतलब मैं नहीं खेलूंगा यार तुम्हारे साथ। चलो यहाँ पे अगर हम बात करें इस वाले क्वेश्चन की ना, चलो बेटा तुम्हारा सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। अब देखो अगर बात करें यहाँ पे तो स्पीड कंट्रोल है ना, स्पीड कंट्रोल कितना होता है, E N proportional होता है हमारे पास में EB divided by phi है ना, और यहाँ पे इसको अपन क्या लिख सकते हैं, EB का वैल्यू कितना हो जाएगा, V minus IA RA divided by phi। तो आप देख सकते हैं कि अगर मैं यहाँ पे IA RA को कंट्रोल करूँ है ना, IA RA को कंट्रोल करूँ तो यहाँ से क्या कंट्रोल होगा मेरा, EB control होगा तो मेरा स्पीड कंट्रोल होगा। आर्मेचर में क्या करते हैं अपन की जो फील्ड वाइंडिंग है इसको कोई छेड़खानी नहीं करते हैं ना, फील्ड को अपन ऐसे ही सकते हैं। और यहाँ पे अपन क्या करते हैं कि जो मेरा आर्मेचर है, आर्मेचर के साथ क्या करता हूँ कि मैं यहाँ पे सीरीज में यहाँ पे एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस ऐड कर देता हूँ। क्या करता हूँ यहाँ पे आर्मेचर के साथ मैं सीरीज में यहाँ पे एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस को ऐड कर देता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया मेरा आर एक्सटर्नल. अब देखो यहाँ पे तो EB का वैल्यू इन this case कितना आ जाएगा हमारा, EB हो जाएगा हमारे पास में V minus IA कितना हो जाएगा RA plus R external. अब देखो यहाँ पे जो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस तुमने लगाया है, अगर आप इसको वेरी कराते हैं तो यहाँ पे क्या होगा हमारा EB very होगा, और EB very होगा तो N very होगा। बट यहाँ पे ये आपका जो एडिशन हो रहा है, क्या हो रहा है यहाँ पे एडिशन हो रहा है, तो V में से सब्ट्रैक्ट होगा तो यहाँ पे EB क्या होगा, EB आपका कम होगा। क्या होगा, EB कम होगा, और EB अगर मेरा कम होगा तो ये भी क्या होगा, कम होगा। तो यहाँ पे मेरी ये जो स्पीड कंट्रोल है कहाँ होगा, एबव या फिर बिलो, मासा बिलो। तो स्पीड कंट्रोल कहाँ होगा, below the rated, very very important point है ना, बिलो the rated आपका क्या होगा, स्पीड कंट्रोल होगा। चलिए अब देखो यहाँ पे बेसिकली रेजिस्टेंस हमारा क्या हो रहा है, ये आपका यहाँ पे वेरी हो रहा है, तो यहाँ पे पावर कितना होता है, PM होता है सर EB into IA, तो डायरेक्टली आर्मेचर करंट आपका डाइवर्ट होगा। तो यहाँ पे हमारे पास में जो पावर होगा ये कैसा होगा हमारे पास में, बताओ बताओ, कैसा होगा हमारे पास में, यहाँ पे जो पावर होगा हमारे पास में कैसा होगा, कांस्टेंट होगा, लेकिन आपका टॉर्क यहाँ पे कैसा होगा, वेरी करेगा, ठीक है। तो कांस्टेंट पावर हो जाएगा और टॉर्क कैसा हो जाएगा, वेरी। और इसका उल्टा अगर हम बात करें तो अगर हम फ्लक्स कंट्रोल की बात करें तो वहां पे इसका उल्टा होता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी कितना हो जाएगा, option C is the right option. चलिए अगला क्वेश्चन बताएंगे फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन। <clears throat> अगला क्वेश्चन बताइए जल्दी से क्या होगा right option, bit fast guys, जल्दी से बताएंगे। चलिए फटाफट से बता दीजिए इस वाले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा जल्दी से। Good boy, just wait guys, just wait. अच्छा एक मिनट यार, अच्छा आर्मेचर रेजिस्टेंस कंट्रोल, यहाँ पे एक ही एक ऑप्शन दे रखा है, एक ही एक ऑप्शन दे रखा है ना। तो यहाँ पे <clears throat> एक मिनट रुक जाना। तो यहाँ पे बेसिकली हमारा आर्मेचर क्या होगा, डाइवर्ट होगा, तो पावर कितना होता है हमारे पास में, पावर यहाँ पे वेरी करता है, पावर क्या करता है वेरी, और टॉर्क कैसा रहता है, T proportional phi into I है, तो फाई फ्लक्स आपका कांस्टेंट रहता है, तो टॉर्क कैसा मिलता है, तुमको कांस्टेंट मिलता है ना। यहाँ पे ऑप्शन कहीं मैच नहीं कर रहे हैं क्या, वेरिएबल टॉर्क हट गया, कांस्टेंट टॉर्क, ठीक है। सो बेसिकली ये हमारे पास में क्या होगा, it is a variable power drive. Actually यहाँ पे ना दो ऑप्शन मैच कर रहे हैं ना, टॉर्क भी कांस्टेंट है तुम्हारा, बी और सी, क्या होगा तुम्हारे पास में, बी और डी दोनों ही ऑप्शन सही है आपके पास है ना। यहाँ पे आपके पास में क्या है, बी और डी दोनों ही ऑप्शन सही है। अगर देखा जाए यहाँ पे तो दोनों ही ऑप्शन सही है, या तो कोई क्वेश्चन में यहाँ पे मिस्टेक है, मतलब ऑप्शन ऐसे प्रिंटिंग में मिस्टेक है कि ऐसे होना चाहिए था ए एंड बी, है ना, या फिर ऑप्शन डी है, इसमें क्या होगा हमारे पास में बी एंड डी दोनों ही होना चाहिए था हमारे पास में, है ना।
तो यहाँ पे ऑप्शन आपको इस तरीके से दे दिए गए, कोई ना यहाँ पे क्वेश्चन में ही कोई प्रिंटिंग मिस्टेक है, क्योंकि यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, पावर आपका डायरेक्टली वेरी होगा, तो पावर कैसा होगा हमारे पास में, वेरिएबल होगा हमारे पास में। लेकिन जो टॉर्क है हमारे पास में, टॉर्क तो कैसा रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। तो ऑप्शन बी और डी दोनों ही हमारे पास में सही ऑप्शन है, ठीक है। अब या तो क्वेश्चन में प्रिंटिंग मिस्टेक रहा होगा या फिर अगर ये एक्चुअल में ऐसे ही पूछा गया है क्वेश्चन, तो यहाँ पे कॉमन मार्क्स मिले होंगे सबको, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे। हाँ, exciter for turbo generator is, देखो अब हमारे पास में जो पावर प्लांट है ना, हमारे पास में जो पावर प्लांट है, तो पावर प्लांट में क्या होता है ना, तो हम यहाँ पे क्या यूज करते हैं, जो सिंक्रोनस जनरेटर है, सिंक्रोनस जनरेटर को यूज करते हैं, हाँ सर करते हैं, बिल्कुल करते हैं ना। तो यहाँ पे जो सिंक्रोनस जनरेटर है, यहाँ पे क्या लगा होगा, फील्ड वाइंडिंग लगा होगा। और फील्ड वाइंडिंग के लिए अपन क्या यूज करेंगे, यहाँ पे जो डीसी है, डीसी सप्लाई को अपन यूज करेंगे। तो इसको अपन क्या बोलते हैं गाइस, एक्साइटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, एक्साइटर बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो एक्साइटर है यहाँ पे किसके थ्रू यूज किया जाता है हमारे पास में, ये यूज किया जाता है जनरेटर के थ्रू। अब एक्साइटर में सप्लाई कैसी चाहिए तुम्हें, कांस्टेंट सप्लाई है ना। सप्लाई कैसी चाहिए तुमको, कांस्टेंट सप्लाई चाहिए। अब कांस्टेंट सप्लाई कहाँ पे मिलता है तुम्हें, शंट जनरेटर में। तो शंट जनरेटर हमारा किसके लिए यूज किया जाता है गाइस, जितने भी एक्साइटेशन सिस्टम होते हैं एक्साइटेशन में यूज़ किया जाता है। और कहाँ पे यूज़ किया जाता है, आपका जो पावर सप्लाई होता है, पावर सप्लाई में यूज़ किया जाता है आपका। और किस में यूज़ किया जाता है, और ये किया जाता है आपका बैटरी चार्जिंग में। किसमें, आपके पास में जो बैटरी चार्जिंग होता है, बैटरी चार्जिंग में भी आप इसको यूज़ करते हैं। तो ये तीन चार इसके एप्लीकेशन होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है ना। चलिए ये वाला हो गया राइट ऑप्शन। तो राइट ऑप्शन क्या हो गया, ऑप्शन डी। कोई बात नहीं, हो जाता है ना कभी कभी प्रिंटिंग मिस्टेक हो जाता है, फिर ऊपर नीचे जो है ऑप्शन हो जाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन बताएंगे फटाफट से गाइस, क्या होगा right option. Single phase induction motor which does not have any centrifugal switch. यार ये तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा क्वेश्चन है ना, बहुत ज़्यादा सिंपल सा क्वेश्चन है। बताएंगे फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन। नहीं, सेपरेटली एक्साइटेड नहीं होता, गलत है ना, अगर बुक में लिखा है तो गलत लिखा है ना। सेपरेटली एक्साइटेड यूज नहीं करते हैं। सेपरेटली एक्साइटेड कहाँ पे यूज करते हैं अपन, <clears throat> separately excited कहाँ पे यूज करते हैं, जितने भी हमारे पास में जो रूरल अल्टरनेटर्स वगैरह होते हैं ना, सॉरी रूरल सप्लाई वगैरह होते हैं या फिर वेरिएबल फील्ड है ना, वहाँ पे यूज करते हैं। सेपरेटली एक्साइटेड के बहुत ही कम यहाँ पे क्या होते हैं, एप्लीकेशंस होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन बताएंगे यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे अगर हम बात करें कि ऐसी कौन सी मोटर है जिसमें कोई भी हमारे पास में स्विच नहीं होता है, तो नो नीड ऑफ एक्सप्लेनेशन है ना। क्या हो जाएगा हमारे पास में, परमानेंट कैपेसिटर रन मोटर। इसमें क्या होता है कि यहाँ पे अपन क्या करते हैं, जो मेन वाइंडिंग है इसके पैरेलल में क्या लगाते हैं, ऑक्सिलरी वाइंडिंग लगाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे टॉर्क को ज़्यादा से ज़्यादा करने के लिए अपन कैपेसिटर लगाते थे, लेकिन यहाँ पे कैपेसिटर किसके लिए यूज़ कर रहे थे, स्टार्टिंग कैपेसिटर के लिए यूज़ कर रहे थे ना। तो इंस्टेड ऑफ स्टार्टिंग कैपेसिटर की जगह हमने यहाँ पे क्या यूज़ किया, हमने पूरा का पूरा कैपेसिटर यहाँ पे यूज़ कर दिया ना, हमने कैपेसिटर को पूरा का पूरा यूज़ कर दिया, सो that यहाँ पे स्टार्टिंग टॉर्क क्या होगा, स्टार्टिंग टॉर्क तुम्हारा इंप्रूव होगा, उसके साथ साथ में क्या होगा, पावर फैक्टर भी तुम्हारा इंप्रूव होगा, इसलिए यहाँ पे अपन ने इसको यूज़ किया। दूसरा इसका देखो क्या एडवांटेज है, कोई भी यहाँ पे स्विच की जरूरत नहीं पड़ी है ना, कोई भी स्विच या कोई भी रिले यूज़ किया, कुछ भी नहीं यूज़ किया। तो ये सारे क्या होते हैं इसके एडवांटेजेस होते हैं। लेकिन इसका एक ही यहाँ पे क्या होता है, घाटा होता है कि यहाँ पे जो रनिंग कैपेसिटर यानी कि परमानेंट कैपेसिटर, ये कौन सा कैपेसिटर होता है, ये इसमें अपन ऑयल फील्ड पेपर स्पेस जो कैपेसिटर होता है उसको अपन यूज़ करते हैं, ठीक है, उसको अपन यूज़ करते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो माइका कैपेसिटर, इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर आप उसको यूज़ नहीं कर सकते हो। चलिए इस चीज़ को ध्यान रखना। बाकी में अपन क्या यूज़ करते हैं, इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर यूज़ करते हैं। सर सेंट में एक्साइटेशन तो नहीं देते ना, मतलब समझा नहीं, सेंट में एक्साइटेशन नहीं देते हैं, क्यों नहीं देते हैं? जो टर्मिनल वोल्टेज होता है, टर्मिनल वोल्टेज कैसे यूज़ करता है, टर्मिनल वोल्टेज जो है सेल्फ एक्साइटिंग वोल्टेज की तरह काम करता है ना। यहाँ पे टर्बो अल्टरनेटर को तुमको यूज़ करना है, तो टर्बो अल्टरनेटर है ना, मतलब यहाँ पे सिंक्रोनस जनरेटर को ही आप यूज़ करोगे ना, यानी कि जो सेलिएंट पोल टाइप है उसको यूज़ करोगे, तो रोटर के ऊपर जो फील्ड वाइंडिंग है उसको एक्साइटेशन देने की बात की जा रही है। गेटिंग? चलो, the field coil of DC generator are generally made of mica या फिर कॉपर या फिर कास्ट आयरन या फिर कार्बन। देखो तो यहाँ पे अगर हम बात करें, चारों ऑप्शन की बात कर लेते हैं ना। देखो तो यहाँ पे जो माइका है, माइका किसके लिए यूज करते हैं, इंसुलेशन के लिए यूज करते हैं। माइका किसके लिए यूज करते हैं, जो इंसुलेशन होता है इंसुलेशन के लिए यूज करते हैं। कॉपर की कंडक्टिविटी हाई होती है तो किसके लिए यूज करते हैं बेटा, वाइंडिंग के लिए यूज करते हैं, हम सब करते हैं। कास्ट आयरन किसके लिए यूज करते हैं, फ्रेम के लिए यूज करते हैं, फ्रेम के लिए। लेकिन ये कब होता है, स्मॉल साइज के लिए। किसके लिए, स्मॉल साइज होता है उसके लिए यूज करते हैं। तो सर बिग साइज के लिए क्या यूज करेंगे, उसके लिए यूज करेंगे फैब्रिकेटेड स्टील, ठीक है। और कार्बन के क्या बने होते हैं हमारे पास में, कार्बन के जनरली ब्रशेस बने होते हैं, तो क्योंकि कार्बन कैसा होता है हमारे पास में, सेल्फ पॉलिशिंग मटेरियल होता है। कैसा होता है, सेल्फ पॉलिशिंग मटेरियल होता है। तो राइट ऑप्शन कितना हो गया हमारे पास में, क्या हो गया हमारे पास में, अच्छा फील्ड के बारे में पूछा तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारे पास में, B is the right option, ठीक है। सर जी मैं बीटेक वाले नहीं, JE का तो नहीं भर सकते, LMRC में JE का नहीं भर सकते है ना, इस बार उन्होंने मना कर दिया है कि इस बार सिर्फ डिप्लोमा वाले अलाउड है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन बताएं क्या होगा राइट ऑप्शन। चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन, जल्दी से जल्दी से जल्दी से बताएंगे गाइस क्या होगा राइट ऑप्शन, जल्दी से। अब मोटर स्टार्टर is, भाई मोटर स्टार्टर क्या है बताइए, बेसिकली मोटर स्टार्टर बेसिकली क्या है बता दो जल्दी से, फटाफट से बता दो क्या होगा राइट ऑप्शन।
देखो अगर हम बात करें इसके, है ना, तो यहाँ पे किसी की बात करें गाइस, चाहे हम बात करें इंडक्शन मोटर की, है ना, अगर हम बात करें थ्री फेज इंडक्शन मोटर, है ना, थ्री फेज इंडक्शन मोटर की बात करें, या फिर हम बात करें किसके बारे में, डीसी मोटर के बारे में बात करें, तो यहाँ पे अगर बात करें एट स्टार्टिंग, है ना, तो यहाँ पे हमारे पास में जो स्टार्टिंग करंट होता है it is quite very high. क्या होता है, क्वाइट वेरी हाई, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपने देखा कि स्टार्टिंग के लिए स्टार्टिंग करंट को यहाँ पे रिड्यूस करने के लिए भी अपन क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट मेथड यूज करते हैं ना, resistance start method, three star delta method और आप कौन सा ऑटो ट्रांसफार्मर मेथड है ना, ये तमाम मेथड अपन यहाँ पे यूज करते हैं। वही सिमिलरली बात करें डीसी मोटर के, तो यहाँ पे एट स्टार्टिंग में ईबी कितना होता है, ईबी 0 होता है। So armature current is quite very high. तो आर्मेचर करंट को रिड्यूस करने के लिए अपन क्या करते हैं, different different current, different different type के जो स्टार्टर्स हैं उसको यूज करते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे अपन क्या प्रोवाइड करते हैं, स्टार्टिंग रेजिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं, सो that यहाँ पे जो आर्मेचर करंट है ये क्या हो सके हमारे पास में, आर्मेचर करंट हमारे पास में रिड्यूस हो सके। तो बेसिकली क्या होते हैं, basically they are the variable resistance होते हैं, ठीक है। चलिए ऑप्शन क्या आ गया, option C is the right option. अगला question, in AC circuit power is consumed only. AC circuit में पावर किस में कंज्यूम्ड होगा, बताएंगे फटाफट से। अब देखो ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन हो गया। हमारे पास में तीन एलिमेंट होते हैं, कौन से, R L C. Inductance and capacitance power को रिस्पॉन्ड करते नहीं है, रियल पावर को कौन रिस्पॉन्ड करेगा, ओनली रेजिस्टेंस। तो क्या हो जाएगा हमारे पास में, रेजिस्टेंस। इंडक्टेंस एंड कैपेसिटेंस क्या करते हैं, एनर्जी को स्टोर करते हैं। चलो सर ये तो लप्पू सा क्वेश्चन था, अब ठीक है यार, हो गया तो हो गया, है ना। इसका ये मतलब थोड़ी कि उसको ना झापड़ मार के बाहर भगा दोगे, घर के ही सदस्य तुम्हारा। Compounding of steam is done for, यहाँ पे जो स्टीम की कंपाउंडिंग होती है वो किसके लिए डन होती है बताइए, रिड्यूसिंग the work done या फिर rotor speed dot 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 dot, बताओ जल्दी से। देखो <clears throat> अगर हम बात करें यहाँ पे कंपाउंडिंग ऑफ स्टीम के बारे में, तो डिग्री ऑफ कंपाउंडिंग, तो डिग्री ऑफ कंपाउंडिंग का मतलब होता है यहाँ पे लोड फ्रिक्वेंसी। तो लोड फ्रिक्वेंसी में क्या होता है कि हम यहाँ पे जो स्टीम होता है, स्टीम को कंट्रोल करके जो आपका रोटर है, रोटर की स्पीड को क्या करते हैं यहाँ पे कम करते हैं, ठीक है। अगला question, 3 point starter can be use for, बताओ जल्दी से। इसका आधा एक्सप्लेनेशन तो मैं आपको दे चुका हूँ, आधा एक्सप्लेनेशन और दे देता हूँ। चलो बताएंगे फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन, जल्दी से बताएंगे राइट ऑप्शन क्या होगा अगले क्वेश्चन का। चलो जल्दी से बताएंगे, फटाफट से बताइए, फटाफट से, फटाफट से बताएंगे जल्दी से। देखो इसका आधा एक्सप्लेनेशन अपन ने देखा था ना, <clears throat> तो यहाँ से देखा था कि एट स्टार्टिंग है ना, तो स्टार्टिंग में गाइज हमारे पास में होता क्या है कि ईबी हमारे पास में जीरो होता है ऑलमोस्ट, है ना, अप्रोक्सीमेटली। तो आर्मेचर करंट क्या होता है हमारे पास में, armature current is very high, है ना, आर्मेचर करंट क्या होता है, क्वाइट आपका हाई होता है। तो अब यहाँ से अपन बात करें इसके बारे में, तो यहाँ पे क्या होगा हमारे पास, है ना, देखो तो यहाँ पे हमारे पास में गाइस तीन तरीके के स्टार्टर होते हैं। एक 4 पॉइंट होता है, दूसरा होता है हमारे पास में गाइस 3 पॉइंट होता है, और सेकंड वन कौन सा होता है, ये होता है हमारे पास में 2 पॉइंट होता है ना। ये हमारे पास में कौन सा होता है, आपके पास में 2 पॉइंट स्टार्टर होता है, ठीक है ना। अब 4 पॉइंट और 3 पॉइंट हमारे पास में देखिए, 4 पॉइंट जो हमारे पास में स्पेशली किसके लिए बनाया गया है ना, स्पेशल केस के लिए बनाया गया है। स्पेशल कब, जब हमारे पास में जो फ्लक्स कंट्रोल होता है हमारे पास में, फ्लक्स कंट्रोल मेथड में अपन इसको यूज करते हैं, किसके साथ में, शंट के साथ में यूज करते हैं ना। हालांकि कंपाउंड में भी यूज करते हैं लेकिन जरूरत नहीं पड़ती। इसको अपन कहाँ पे यूज करते हैं, शंट प्लस कंपाउंड में यूज करते हैं। किसमें, शंट और जो कंपाउंड है इसमें यूज करते हैं। और 2 पॉइंट को कहाँ पे यूज करते हैं, ओनली सीरीज के लिए। 2 पॉइंट को कहाँ पे यूज करते हैं, इसको ओनली जो सीरीज हमारे पास में सीरीज में अपन यूज करते हैं। तो कौन सा पूछा गया, 3 पॉइंट स्टार्टर पूछा गया। तो 3 पॉइंट स्टार्टर हमारे पास में शंट और कंपाउंड दोनों के लिए ही अपन यूज करते हैं, ठीक है, दोनों के लिए अपन यहाँ पे यूज करते हैं। याद रहेगा इस, अगर 4 पॉइंट का कभी आंसर आ जाता है कि मान लो आपको ऑप्शन में दोनों ही दे रखे हो ना, जैसे मान लीजिए आपको शंट दे रखा हो ऊपर और आपसे पूछा गया हो कि यहाँ पे एक है आपके पास है 4 पॉइंट और दूसरा है आपके पास है 3 पॉइंट, आंसर कौन सा टिक करोगे बताओ, आंसर कौन सा टिक करोगे? इस केस में आंसर टिक करोगे 3 point starter. Until unless examiner ये ना लिख दे कि आपका जो शंट मोटर है किसके साथ में यूज हो रहा है, फ्लक्स कंट्रोल के साथ में यूज हो रहा है, तब तक आंसर आप क्या लगाओगे यहाँ पे, ऑलवेज 3 पॉइंट ही लगाओगे। क्या लगाओगे, ऑलवेज 3 पॉइंट लगाओगे। हाँ, अगर वो एग्जाम में ऐसा लिख दे कि भैया यहाँ पे काहे में यूज कर रहा है, ये फ्लक्स कंट्रोल में यूज हो रहा है, तब फिर चले जाना चुपचाप से किसके साथ में, 4 पॉइंट के। अगला प्रश्न, dynamo is sometimes called to generate electricity, it actually, बताएंगे यहाँ पे किसको सोर्स है ईएमएफ का, जाहिर सी बात है ना। अब देख रहे हैं यार, मतलब बिल्कुल लप्पू सा क्वेश्चन, तो इस पर अपन डिस्कशन नहीं करेंगे। अगला क्वेश्चन बताएंगे फटाफट से क्या होगा। चलिए ट्रांसफार्मर का क्वेश्चन अगला बताएंगे जल्दी से क्या होगा। And guys be careful, be careful, हाँ सॉरी एक मिनट, एक मिनट, क्या था इलेक्ट्रिसिटी, एक मिनट यहाँ पे, अच्छा डायनामो, देखो यहाँ पे not source of electricity, ये क्या हो जाएगा, it is a source of energy. क्या हो जाएगा हमारे पास में, it is a source of energy, है ना। इलेक्ट्रिसिटी को तो जनरेट कर रहा है ना, इलेक्ट्रिसिटी को अगर जनरेट कर रहा है तो सोर्स क्या होगा, एनर्जी का सोर्स होगा, not a EMF. चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे फटाफट से क्या होगा। The primary to secondary turn ratio of transformer आपको दे रखा है और क्या पूछा है, फ्रिक्वेंसी दे रखा है। देखो हमें यहाँ पे पता है कि आपका जो टर्न रेशियो होता है ये क्या होता है, N1 upon N2 किसके इक्वल होता है, V1 upon V2 के इक्वल होता है। और ये किसके इक्वल होता है, ये होता है हमारे पास में I2 upon I1 के इक्वल होता है, ठीक है। अब यहाँ पे हमें फ्रिक्वेंसी और अगर बात करें किसके बारे में, पावर का, that is the KVA। तो फ्रिक्वेंसी और हमारे पास में जो KVA हमेशा क्या रहता है, they are always constant. कैसे होते हैं हमारे पास में, they are always constant होते हैं। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारे पास में, कुछ भी तुम टर्न रेशियो करते रहो, कम ज़्यादा फलाना ढिमाका, फ्रिक्वेंसी हमेशा कितना रहेगा, 50 हर्ट्ज, है ना।
चलिए बहुत बढ़िया, अगला question, the gas field in vacuum filament. Guys अच्छा क्वेश्चन है और यहाँ पे अच्छे से आंसर करना है ना। मोस्ट ऑफ the student इसका गलत आंसर देते हैं ना, मोस्ट ऑफ the student क्या करते हैं, इसका गलत आंसर देते हैं। अब तुम लोग बस गलत आंसर मत देना इसका, है ना, क्योंकि क्वेश्चन अच्छा है। बताओ फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन, इस वाले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। चलो बताएंगे फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन। तो ये जो आपका ऑप्शन डी है ये कैसा है, महागलत। कैसा है हमारे पास में, ये है महागलत। देखो यार यहाँ पे होता क्या है कि आप एक्चुअली गलती आप लोगों की भी नहीं है ना, गलती आप लोगों की नहीं है। आर्गन जो कि यहाँ पे कैसी गैस है हमारे पास में, इनर्ट गैस है ना, ये किस में यूज़ किया जाता है, ये यूज़ किया जाता है नॉर्मल लैंप में, ठीक है। नॉर्मल जो इलेक्ट्रिसिटी लैंप होते हैं उसमें ये यूज़ किया जाता है, लेकिन स्पेशल यहाँ पे लिखा है वैक्यूम, स्पेशल लिखा है वैक्यूम। और इसका इस केस में हमारे पास में जो फिलामेंट है किसका बना होता है, टंगस्टन का फिलामेंट मिलके बना होता है ना। टंगस्टन जो हमारे पास में टंगस्टन का मिलके यहाँ पे क्या होता है, फिलामेंट बना होता है, जिसका मेल्टिंग पॉइंट काफी हाई होता है। लेकिन जो वैक्यूम फिलामेंट लैंप है इसमें अपन क्या यूज करते हैं, इसमें अपन गाइस नाइट्रोजन गैस को यूज करते हैं, ठीक है। इसमें अपन क्या यूज करते हैं, इसमें जो है नाइट्रोजन जो गैस है हमारे पास में, नाइट्रोजन गैस को यूज करते हैं, ना कि आर्गन गैस को, ना कि आर्गन गैस को। समझ गए ना, समझ गए। इसीलिए मैंने कहा था कि यहाँ पे मोस्ट ऑफ the student इसका क्या देते हैं, गलत आंसर देते हैं। तो याद रखना यहाँ पे किसको यूज करते हैं, जो नाइट्रोजन गैस है इसको यूज करते हैं। स्पेशली यहाँ पे लिखा है वैक्यूम फिलामेंट लैंप लिखा है, ठीक है। चलो मुझे पता था तुम लोग पक्का गर्दा उड़ाओगे। एन इंडक्टर में स्टोर चार्ज इन it's, यहाँ पे जो इंडक्टर है हमारे पास में चार्ज किसके फॉर्म में स्टोर करेगा, मैग्नेटिक, इलेक्ट्रिक फील्ड या फिर सभी के फॉर्म में। बताओ जल्दी से क्या होगा राइट ऑप्शन, <clears throat> बताएंगे फटाफट से दोस्तों क्या होगा राइट ऑप्शन गाइस जल्दी से। इस वाले पॉइंट को नोट कर लेना, जो पिछला वाला पॉइंट था उसको आप नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट था। चलो अब देखो यहाँ पे <clears throat> हमारे पास में जो इंडक्टर है ना, तो ये हो गया हमारे पास में गाइस इंडक्टर। और जो इंडक्टर है, इंडक्टर के यहाँ पे इंडक्टेंस कितना होता है, it is given by mu naught mu R N square A upon L, ठीक है। या फिर इंडक्टेंस कैसे निकाल सकते, N phi by I से निकाल सकते हो। तो यहाँ पे जो इंडक्टेंस है, इंडक्टेंस में एनर्जी कितना होता है, ये होता है 1/2 हाफ L I square, कितना होता है, हाफ एल आई स्क्वायर. और जो एनर्जी किसके फॉर्म में स्टोर करता है यहाँ पे, एनर्जी को जो मैग्नेटिक फील्ड है गाइस, मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्म में जो एनर्जी इसको स्टोर किया जाता है। वहीं बात करें कैपेसिटर की, तो कैपेसिटर किसके फॉर्म में एनर्जी को स्टोर करता है, यहाँ पे कैपेसिटर जो है इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्म में एनर्जी को स्टोर करता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन बताएंगे फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन जल्दी से। अगले क्वेश्चन का ऑप्शन बताएंगे क्या होगा। For a same power output operating charge are minimum in, operating charges are minimum in, ठीक है, गैस, थर्मल, न्यूक्लियर या फिर हाइड्रल पावर प्लांट। बताइए फटाफट से क्या होगा।
हाँ क्या नाम है, पंजाब सिंह जी, देख सकते हो, है ना, सेम ही है दोनों चीज़, है ना। PSPCL के लिए भी आप देख सकते हो, सेम चीज़ है। चलिए बताएंगे इस क्या होगा इस वाले क्वेश्चन का ऑप्शन। देखो यहाँ पे अगर बात करें, है ना, कोई भी पावर प्लांट हो तो जो हाइड्रल पावर प्लांट है ना, हाइड्रल पावर प्लांट का जो इनिशियल कॉस्ट होता है ना, इसका सर जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट होता है ये क्या होता है आपका हाई होता है। लेकिन एक बार जैसे मान लीजिए डैम बन गया, सारी चीज़ें पानी वानी का एकदम सब कुछ आपने भर दिया, अब क्या हुआ, अब सारी चीज़ें इसमें कैसी रहेगी, लो रह गई कि नहीं रहेगी, बताओ बताओ, लो हो गई कि नहीं हो गई। तो यहाँ पे जो हाइड्रल पावर प्लांट है इसके बाकी के जो चार्जेस होते हैं ना, तो रनिंग हो गया हमारे पास में या फिर मेंटेनेंस हो गया, ये कैसे होते गए, ये आपके काफ़ी लो होते हैं। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारे पास में, हाइड्रल पावर प्लांट। बस इसके जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, इनिशियल इन्वेस्टमेंट इस क्या होती है काफ़ी हाई, क्योंकि भाई बहुत बड़ा तुमको जगह चाहिए होता है पानी बनाने के लिए, डैम बनाने के लिए जिसमें बहुत सारा पानी भरना होता है ना, मछली पालन भी करना होता है। चलो अगला क्वेश्चन बताएंगे, the core of transformer is laminated to prevent. यहाँ पे कोर ऑफ ट्रांसफार्मर किसके लिए बनी होती है। और गाइस आप भी अगर इसी तरीके से प्रिपरेशन करना चाहते हैं LMRC की, SSC JE की या फिर किसी भी एग्जाम की, है ना, और आपको भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग सीखना है जीरो लेवल से एडवांस लेवल पे, तो आपको करना क्या है, यहाँ पे Adda247 पे जाना है, AE JE में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में जाना है तुमको, और यहाँ पे इंजीनियरिंग का महापैक जो है इसको ले लेना है, ठीक है। और अभी चल रहा है भाई डबल वैलिडिटी, इसकी प्राइस ना बहुत ज़्यादा कम कर दी गई, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, कूपन कोड यूज़ करना है Y433, ठीक है। जैसे गाइज आप यहाँ पे कूपन कोड पे Y433 code use करोगे तो यहाँ पे तुमको मिल जाएगा कितना मैक्सिमम डिस्काउंट, है ना, मात्र आपको मिल जाएगा 2800 रुपये का। अदरवाइज ये बहुत महंगा मिलता है ना, मतलब आपको 3400 3200 रुपये से कम नहीं मिलता है। तो अब गाइज महापैक में जो है तुम्हें LMRC हो गया या फिर PSPCL हो गया, SSC JE हो गया, RRB JE हो गया, इसमें क्या मिल जाएगा तुमको ऑल इन वन, ठीक है। तो SSC या फिर अगर हम बात करें RRB के बारे में, ठीक है, या फिर बात करें UPMRC के बारे में, तो जितने भी एग्जिस्टिंग बैच हैं वो सब इसमें मिलते हैं, प्लस 2 साल तक जितने अपकमिंग बैच हैं वो भी इसमें आपको मिल जाएंगे। आपको मेरी गाइडेंस और यहाँ पे मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए क्या कोड यूज़ करना है, Y433। कोई दूसरा कोड आप गलती से भी यूज़ ना करें, ठीक है। आप सीधे सीधे कहाँ पे आ जाएंगे, मेरी गाइडेंस में आप आ जाएंगे, ठीक है। चलिए तो फटाफट से गाइज इनरोल कर लीजिएगा, and I promise you, you are the master of electrical engineering, ठीक है। पावर सिस्टम जो मशीन, ये सारे जो सब्जेक्ट है ना आपके टिप पर होंगे और आप कहेंगे कि I love power system and I love machine. चलो, the core of transformer is laminated to, देखो अब मैंने आपको क्या बताया था कि जो कोर होती है हमारे पास में, जैसे ये कोर मैं यहाँ पे बना रहा हूँ ना, तो इस तरीके से हमारे पास में क्या होती है, कोर होती है। एक कोर यूज नहीं किया जाता है ना, इस तरीके से क्या होती है, कई सारे जो कोर होते हैं ना, एक ट्रांसफार्मर की कोर कई सारे इस तरीके से जो कोर्स होती है मिलके बनती है इस तरीके से ना। और यहाँ पे अब होता क्या है हमारे पास में, देखो क्योंकि हमारे पास में जो ट्रांसफार्मर है इसकी जो कोर है, कोर कैसा हमारे पास में कंडक्टिंग मटेरियल, तो इसमें से होकर क्या होता है, फ्लक्स फ्लो होता है। फ्लक्स कैसा होता है हमारे पास में, फ्लक्स होता है गाइस अल्टरनेटिंग। फ्लक्स कैसा होता है, अल्टरनेटिंग। तो अल्टरनेटिंग फ्लक्स की वजह से क्या होता है, जो कोर है यहाँ पे अगर इसका एक मैं स्मॉल क्रॉस सेक्शन एरिया ले लूँ तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये जो स्मॉल क्रॉस सेक्शन एरिया ले लिए, यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसके अंदर एक ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पे सर्कुलर लूप में यानी कि क्लोज पाथ में क्या होता है, इस ईएमएफ की वजह से करंट फ्लो होता है, जिसे अपन क्या बोलते हैं, एडी करंट बोला जाता है। तो इसी को यहाँ पे रोकने के लिए हम क्या करते हैं, जो ट्रांसफार्मर की कोर है इनको क्या करते हैं, लैमिनेट करते हैं। क्या करते हैं, कोर को लैमिनेट करते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, ट्रांसफार्मर के ऊपर जो वाइंडिंग है वाइंडिंग को वाउंड करते हैं। ठीक है, चलिए तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, produce resistance to current resulting rusting of core, increasing energy losses due to eddy current. Option क्या होगा हमारे पास में, option D is the right option. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन बताएंगे फटाफट से क्या होगा। The range of efficiency for shaded pole motor, shaded pole motor के लिए जो एफिशिएंसी की रेंज है, एफिशिएंसी की रेंज कितनी होगी, बताओ फटाफट से क्या होगा। चलिए जल्दी से बताएंगे दोस्तों, शेडेड पोल के लिए यहाँ पे जो एफिशिएंसी की रेंज है, एफिशिएंसी की रेंज कितनी होगी, चलो बताओ जल्दी से। तो ये रहा हमारे पास में गाइस क्या प्यारा सा शेडेड पोल मोटर, कैसा प्यारा सा है ना। अब जो शेडेड पोल मोटर ये कैसा होता है गाइस, ये होता है हमारे पास में single phase self start motor. कैसा होता है, ये होता है मेरे पास में सिंगल फेज, लेकिन कैसा हमारे पास में single phase self induction motor, self start induction motor. तो ये क्या आ गया गाइस हमारे पास में सिंगल फेज। अब यहाँ पे अपन करते क्या है कि यहाँ पे ये जो हमारे पास में मेन वाइंडिंग अपन यहाँ पे जो लगा रहे हैं, इसके साथ में अपन यहाँ पे क्या करते हैं ना, इसके साथ में अपन क्या करते हैं कि यहाँ पे अपन इस तरीके से एक शेडिंग कॉइल लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं यहाँ पे, शेडिंग कॉइल। तो अब ये जो शेडिंग कॉइल है हमारे पास में, ये क्या प्रोड्यूस करता है, ये प्रोड्यूस करता है आपका वर्किंग फ्लक्स, है ना। शेडिंग कॉइल क्या प्रोड्यूस करता है यहाँ पे, वर्किंग फ्लक्स, जिसकी वजह से मोटर कैसी होती है हमारे पास में, सेल्फ स्टार्ट मोटर होती है। कैसी होती है हमारे पास में, सेल्फ स्टार्ट मोटर होती है। लेकिन इनका जो कंस्ट्रक्शन है वो किसमें किया जाता है, बहुत ही स्मॉल साइज में किया जाता है। इनका जो कंस्ट्रक्शन है किसमें किया जाता है गाइस, स्मॉल साइज। कैसा होता है, स्मॉल साइज। स्मॉल साइज बोले तो सर कितना, यहाँ पे जो कैपेसिटी 40 what तक होता है। कितना, 40 वॉट तक होता है। इफिशियंसी कैसी होती है, काफ़ी लो होती है, मतलब लो कितनी होती है आपकी, ऑलमोस्ट आपकी 30% तक होती है हमारे पास में, है ना। पावर फैक्टर कैसा होता है, पावर फैक्टर आपका लो होता है। तो सर पैसा कैसा होगा, जाहिर सी बात है पैसा भी आपका लो होगा। तो these are the characteristics of the shaded pole motor. चलो अगला प्रश्न, hot wire instrument are used for measuring. यहाँ पे जो हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट है किसके लिए यूज किए जाएंगे, तो देखो हमारे पास में इंस्ट्रूमेंट दो तरीके के होते हैं ना, एसी और डीसी के लिए। तो यहाँ पे हमारे पास में अगर बात करें पीएमएमसी है ना, बात करें क्या पीएमएमसी किसके लिए यूज होते हैं गाइस, ओनली डीसी के लिए। किसके लिए, ओनली डीसी। वहीं बात करूँ मैं इंडक्शन टाइप, कौन से इंडक्शन टाइप, तो जो इंडक्शन टाइप है हमारे पास में किसके लिए यूज होते हैं, ओनली डीसी।
सॉरी ओनली एसी के लिए। अब इसके अलावा दुनिया जहां में तुम्हारे जितने भी इंस्ट्रूमेंट हैं वो किसके लिए यूज होते हैं हमारे पास में, एसी और डीसी दोनों के लिए यूज होते हैं ना। दुनिया जहां में जितने भी इंस्ट्रूमेंट है किसके लिए यूज होंगे, एसी प्लस डीसी दोनों के लिए। बस क्या याद रखना है, क्या याद रखना है बबुआ, याद रखना है पीएमएमसी किसके लिए होता है, ओनली डीसी, इंडक्शन बोले तो ओनली एसी। बाकी सर हमारे पास में जो भी रायता फैलेगा वो कहाँ पे फैलेगा, एसी और डीसी दोनों में फैलेगा, ठीक है। और यहाँ पे इसकी पीडीएफ को पाने के लिए क्या करना है तुमको, सिंपल सर्च करेंगे अविनेश सिंह, आगे लिखा होगा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। चलो अगला question, mechanical power developed by the DC motor. देखो तो यहाँ पे गाइस जो मेरे पास में मैकेनिकल पावर होता है, तो मैकेनिकल पावर पीएम की वैल्यू कितनी होती है हमारे पास में, ये होता है ईबी इंटू IA, ठीक है। वेयर ईबी कितना होता है हमारे पास में, ईबी होता है हमारे पास में P5 ZN divided by 60 into A, ठीक है। और अगर बात करें यहाँ पे अदर टर्म्स में, तो हमारे पास में जो इनपुट है किसी भी मोटर के लिए किसके इक्वल होता है, आउटपुट प्लस लॉसेस के इक्वल होता है, ठीक है। तो अगर तुमने क्या निकालना है यहाँ पे आउटपुट निकालना है तो कितना हो जाएगा हमारे पास में, ये हो जाएगा इनपुट माइनस लॉसेस हो जाएगा हमारे पास में, सिंपल है सिंपल, ठीक है। तो क्या हो जाएगा हमारे पास में, ये इनपुट माइनस होगा ना, इनपुट माइनस लॉसेस होगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई नहीं होगा, इनपुट माइनस लॉसेस होगा, ठीक है। चलिए तो राइट ऑप्शन क्या होगा हमारे पास में, option D is the right option, ठीक है। अच्छा यहाँ पे ये भी दे रखा है तब तो ठीक है ना, ये भी अगर यहाँ पे दे रखा है, मुझे लगा शायद <clears throat> अगर यहाँ पे माइनस हो जाता है ना, मुझे लगा शायद माइनस है। ऑप्शन ई में क्या दे रखा है, back EMF into armature current दे रखा है ना, तो कितना हो जाएगा हमारे पास में, back EMF into armature current है ना। हालांकि यहाँ पे थोड़ा सिंबल का जो है एक्चुअल में यहाँ पे जो है ना इस तरीके से नहीं ऑप्शन है ना, मैं जो एक्चुअल क्वेश्चन है मेरे पास में उसमें ये था ना, ये था आपका, यहाँ पे माइनस था और यहाँ पर भी माइनस था, है ना एक्चुअल में ये, लेकिन साइन यहाँ पे होने की वजह से क्वेश्चन का जो है भेदभाव भी पलट गया यहाँ पे, ठीक है। तो इन this case क्या हो जाएगा, राइट ऑप्शन ये हो जाएगा, लेकिन एक्चुअल में यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया था उसमें क्या था, माइनस था, यहाँ पर भी माइनस था। तो यहाँ पे जो तुम पेपर अगर देख रहे होगे तो पेपर में कौन सा होगा हमारे पास में, ऑप्शन डी होगा आपके पास में, ठीक है ना। चलिए ओके गाइस, तो this is for all today only. अब आपसे आगे मुलाकात होगी कल के सेशन में। चलिए तो कोई दिक्कत समस्या परेशानी हो तो बताइए। अच्छा एक मिनट, अभी एक क्वेश्चन और रह गया है। The rotor which does not have winding on it, यार एक मिनट रुकना। ओके चलो फटाफट से बताइए, यहाँ पे दो क्वेश्चन और हैं अभी, है ना, दो क्वेश्चन और हैं। डेली क्लास जो है आपकी इतनी ही बजे होती है बेटा, डेली क्लास इतनी ही बजे होती है। चलो तो यहाँ पे देखो मैं इस क्वेश्चन को यार कई बार करा चुका हूँ, है ना, I think इससे पहले भी ये क्वेश्चन कराया था, तो आज फिर से एक्सप्लेन नहीं करूँगा, है ना, हिस्टेरिसिस मोटर। चलो लास्ट क्वेश्चन है गाइस हमारे पास में, इसको देख लो। तो यहाँ पे आपको क्या दे रखा है, एसी सर्किट दे रखा है ना, एसी सर्किट तुमको दे रखा है। अब अगर हम एसी सर्किट की बात करें यहाँ पे ना, तो एसी सर्किट की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे देखिए ना आरएलसी सर्किट है। तो आरएलसी सर्किट में वोल्टेज V कितना होता है हमारे पास में, ये होता है आपके पास में VR square plus VL minus VC का होल स्क्वायर, ये होता है हमारे पास है ना। चलिए तो यहाँ पे रख देते हैं फटाफट से। तो VR कितना दे रखा है हमको 8, तो कितना हो गया 64 हो गया, और VL minus VC 14 minus 10 कितना हो गया, 14 माइनस 10 इसका होल स्क्वायर यानी कि 4 16 हो गया आपके पास में ना। तो यहाँ पे कितना हो गया 64 प्लस कितना हो गया 16 हो गया ना। तो अगर देखा जाए तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 74 और ऑलमोस्ट आपका 8 पॉइंट समथिंग है ना, 8.9 समथिंग यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास में। क्या 8.9 यहाँ पे कोई ऑप्शन है? 8.9 आपका कोई भी ऑप्शन यहाँ पे नहीं है। तो यहाँ पे इन्होंने पूछा क्या है, RMS है ना। इसका मतलब ये जो गिवन वैल्यूज है, कौन सी वैल्यूज हमारे पास में, मैक्सिमम है हमारे पास में, कौन सा है मैक्सिमम। तो यहाँ पे अगर RMS निकालें तो RMS कितना हो जाएगा हमारे पास में, VM by √2, ठीक है, कितना हो जाएगा VM by √2, ये हो जाएगा हमारे पास में, ठीक है। तो इस तरीके से अपन यहाँ पे क्या निकाल देंगे, ऑप्शन निकाल देंगे। चलिए सो गाइज आज अपन यहीं पे फिनिश करेंगे। कैसा लगा सेशन एक बार सभी लोग बताएंगे यहाँ पे कमेंट करके जल्दी से, कैसा लगा सेशन, मजा आया? तो अगर गाइज आपको भी लगा हो कि हाँ सर एकदम मजा आया, क्वेश्चन समझ में आए, कुछ पल्ले पड़ा, मेहनत स्वार्थ हुई, तो प्लीज आपने जो कलीग्स है उनके साथ शेयर कर दीजिएगा, ओके, और लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लियो, ठीक है, सारी क्लासेस के लिए। तो बहुत ही जल्द जो SSC JE की क्लासेस है वो आपकी स्टार्ट हो जाएंगी, जैसे नोटिफिकेशन आएगा उसके दूसरे दिन सारी जो प्लानिंग है वो यहाँ पे आपकी वर्कआउट हो चुकी है, ओके। तो जैसे ही SSC JE का नोटिफिकेशन आएगा वैसे वो वाली क्लास भी स्टार्ट हो जाएगी, ओके। चलिए thank you so much everyone guys, मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक के लिए सभी को Radhe Radhe guys, bye bye and love you all.